इस वीडियो में मैं बताऊंगा आपको कि जैसे भी आप PF में लोग इन करेंगे और उसका e-nomination करेंगे देखिए e-nomination लिखा हुआ है तो e-nomination करने वक्त हमारा देखिए e-nomination successful हुआ पड़ा है आप जब e-nomination करेंगे तो आपको अधार काड का virtual ID मांगता है वाँ पे तो इसने वीडियो होने वाला वीडियो में अंतर पने रहेगा पूरा वीडियो देखेगा तब आपको समझ में आएगा ठीक है कि जब भी आप इने नो-मिनेशन करेंगे इसमें पी-अप में नो-मिनेशन करेंगे आप तो वहां पर आपको जो मांगता है तो virtual ID मांगता है त उसके बाद फिर से हमने यहाँ पर खिलिक किया ठीक है और उसके बाद यहाँ पर हम डालने के पाद इसे हम कीरी कि बड़ते को अ क्या है यहांत और है और आपको चाधूरकर टालना है यहां-धान ठीक है और capture टालने के बाद यहाँ पर send OTP पर किलिक करना है सेक्सेस्पुली डिस्पैच यहाँ अधार रेजिस्टर मोईल नमबर यहाँ पर एक OTP आएगा वो OTP आपको यहाँ पर इंटर करना है ठीक है और उसके बाद फिर यहाँ verify and proceed पर किलिक करेंगे अब verify and proceed पर किलिक किया देखें यह वर्चुल आईडी यह इसको बी इडी भी बोलते हैं तो इसको हमने generate कर लिया है आपके पास message भी आ जाएगा ठीक है message में लिखा रहता है जहां OTP आता है ना वहाँ message में आपको लिखा रहता है यह देखें नाम से डियर ABCD इतना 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 इस दा वर्चुल आईडी फोर यूर अधार नमबर इतना इतना has been generated अप इतना date से इतना ठीक है तो इस तरह से आप वर्चुल आईडी जनरेट कर सकते हैं अपना UNA में जो आप नोमिने करेंगे नोमिनेशन करेंगे वहाँ पर आपको काम आएगा वीडियो पसंद आयेगा वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए कमेट करिए और दोस्तों में सेर करें थेंक यू सो मच सब्सक्राब